फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, नमस्कार दोस्तों, आपका सभी का आप सभी का यहाँ पर स्वागत है एक बार फिर से wifistudy के इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग wifistudy 2.0 पर मैं यहाँ पर लाइव हुआ हूँ और आज का जो मुद्दा है, आज का जो टॉपिक है वो आपका weekly current affairs है। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो कि रेगुलर मेरे स्टूडेंट्स रहते हैं और रेगुलरली वो हमसे यहाँ पर पढ़ते हैं या क्लासेस लेते हैं, लेकिन कुछ समय से उनको क्लासेस प्रोवाइड नहीं हो पा रही थी प्लेटफॉर्म चेंज होने की वजह से। तो यहाँ पर अब क्या है कि जो भी current affairs आपकी रह गई है या जो भी current affairs आपकी छूट गई है या जिनकी क्लासेस आपकी कंडक्ट नहीं हो पाई है, उन सभी डेज के इंपॉर्टेंट current affairs के साथ मैं यहाँ पर जुड़ चुका हूँ आप सभी के साथ। तो जल्दी से इस सेशन के लिंक को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ, ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट यहाँ पर जुड़ सकें इस पर्टिकुलर सेशन में। बहुत ही धमाकेदार ये सेशन होने वाला है। current affairs तो डिस्कस होगी ही, लेकिन आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले स्टैटिक जीके के जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी इस सेशन में हम लोग साथ ही साथ डिस्कस करेंगे। नीरज जी आपका स्वागत है, प्रज्ञा त्रिपाठी जी हमारे साथ यहाँ पर जुड़ चुकी हैं, आशीष शर्मा जी हैं, शीलम यादव जी हैं, मयंक तिवारी जी हैं, सभी का यहाँ पर स्वागत है। एक बार मैं अंकित गुप्ता आप सभी का फिर से यहाँ पर स्वागत करता हूँ। और बहुत सारी चीजें हैं, एमसीक्यू काफी सारे हैं, स्टैटिक जीके काफी सारे हैं, रिवीजन भी इसके साथ साथ आपका होता हुआ चलेगा। तो 27 अप्रैल से लेकर 2 मई के बीच के important current affairs, weekly current affairs revision के साथ मैं आपके साथ यहां पर जुड़ चुका हूं। आप सभी यहां पर रेडी हैं तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा। और पहला काम आपको यहां पर यह करना है कि जल्दी से सेशन के लिंक को कॉपी कीजिएगा और फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम ग्रुप पर, जहां कहीं भी आप जुड़े हुए हैं वहां पर एक बार इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट यहां पर जुड़ जाए। तबातोड़ यहां पर एमसीक्यू रहेंगे और उनका साथ ही साथ डिटेल में डिस्कशन भी रहेगा। उतनी जानकारी आपको जरूर मिलेगी जितनी जानकारी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनती है और रेलेवेंट बनती है। ओके, सभी लोग यहां पर तैयार हैं। पीडीएफ भी मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, यहां पर नहीं, टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी आपको पीडीएफ। परेशानी की यहां पर कोई बात नहीं है। मेरे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको टेलीग्राम पर जाकर आपको सर्च करना है अंकित गुप्ता जी के, वहां पर करीब ग्यारह सौ से भी ज्यादा लोग वहां पर कनेक्टेड हैं। उसी वाले चैनल को आप लोगों को ज्वाइन करना है, उसके अलावा नहीं। और आप चाहें तो उसी के साथ साथ ग्रुप पर भी आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। इसके अलावा जो भी हमारे प्रीवियस वीडियोस हुए हैं उन सभी की पीडीएफ को मैंने यहाँ पर ग्रुप में चैनल पर शेयर कर दिया है, आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं। आप सभी रेडी हैं तो एक बार इस लिखकर बता दीजिएगा। हाँ भैया, 2.0 पर हम लोग यहाँ पर लाइव हो चुके हैं। अभी आपकी प्रबल सर की क्लास यहाँ पर कंप्लीट हुई है और अब हम लोग current affairs वीकली को यहाँ पर देखेंगे। सभी रेडी है ना, तैयार हैं? पेन कॉपी लेकर और दिमाग को बिल्कुल अटेंशन के साथ, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल रेडी है तो एक बार यस लिखकर मुझे बता दीजिएगा। लास्ट सेशन का रिवीजन होगा? नहीं ऋषिता जी, लास्ट सेशन का रिवीजन नहीं होगा, लेकिन जब हम लोग नेक्स्ट सेशन लेंगे उस सेशन में इस लास्ट सेशन का हम लोग रिवीजन यहां पर कर लेंगे। तो पहला एमसीक्यू आप सभी के सामने ये रहा। जल्दी से मुझे बताइएगा टाइप करके कॉमेंट बॉक्स में कि इस क्वेश्चन का आंसर यहां पर क्या बनने वाला है। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी एग्जाम ओरिएंटेड, ये इस क्वेश्चन की मैं बात करूं तो बहुत ज्यादा एग्जाम ओरिएंटेड ये क्वेश्चन बनता है। वित्तीय वर्ष 2019 और 2020 की अगर हम लोग बात करते हैं के दौरान पहली बार भारत का शीर्ष निर्यात क्षेत्र कौन सा रहा है, मतलब कि निर्यात के क्षेत्र में सबसे ज्यादा निर्यात किस सेक्टर के यहाँ पर रहा है, ये क्वेश्चन पूछा गया। Which sector was India's top exporting sector for the first time during the 2019 and 20 fiscal year. Chemical का जो हमारा सेक्टर बनता है वो, या कृषि आधारित जो चीजें बनती हैं, या फार्मास्यूटिकल, या फिर इनमें से कोई नहीं। दवाइयों का निर्यात सबसे ज्यादा हुआ है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का निर्यात सबसे ज्यादा हुआ है, या फिर अगर हम लोग बात करते हैं केमिकल का सबसे ज्यादा हुआ है, तो यहां पर आपको करेक्ट आंसर की अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो यहां पर जो एग्रीकल्चर है वो यहां पर करेक्ट नहीं होगा। वैसे हमारे देश की अर्थव्यवस्था की अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारे देश की जो इकॉनमी है, अर्थव्यवस्था है, वो कृषि प्रधान यहाँ पर बनती है, लेकिन यहाँ पर आंसर कृषि प्रधान नहीं होगा। इसे करेक्ट कीजिएगा और करेक्ट करके इसे लगाइएगा ऑप्शन नंबर वन। यहाँ पर केमिकल रॉन्ग, यहाँ पर एग्रीकल्चर रॉन्ग हो जाएगा। करेक्ट आंसर होगा option number one chemical. Chemical sector की बात करते हैं तो पिछले एक साल में फाइनेंशियल ईयर में करीब करीब दो दशमलव अड़सठ लाख करोड़ के आसपास का जो टोटल एक्सपोर्ट हुआ है वो यहां पर बढ़ गया है। तो फर्स्ट यहां पर option number one chemical sector यहां पर बिल्कुल करेक्ट बनेगा। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि कौन सा विश्वविद्यालय कोविड नाइनटीन उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी को सफलतापूर्वक लॉन्च करने वाला पहला चिकित्सा विश्वविद्यालय यहां पर बन गया है। Which university become the first medical university to successfully launch plasma therapy for COVID nineteen treatment. हम सभी जानते हैं कि जो कोविड नाइनटीन वर्ड है ये शब्द डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दिया गया है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा दिया गया है, और कोविड का फुल फॉर्म बनता है कोरोना वायरस डिजीज, और सबसे पहला मामला 2019 में देखने को मिला था, इसीलिए इसको ये शॉर्ट नेम दिया गया है, ये आधिकारिक नाम दिया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा। हेडक्वार्टर बनता है डब्ल्यू एच ओ का जेनेवा स्विट्जरलैंड में। सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। प्लाज्मा थेरेपी की अगर हम लोग बात करते हैं तो प्लाज्मा थेरेपी के जरिए जिस व्यक्ति का इलाज हो चुका है या जो व्यक्ति कोरोना से ठीक हो चुका है उसके शरीर से प्लाज्मा को निकालकर एक बीमार व्यक्ति के शरीर में डाला जाता है ताकि उस बीमार व्यक्ति के शरीर में प्लाज्मा पहुंचकर बीमारी से लड़ने में मदद कर सके। करेक्ट आंसर यहां पर बनता है किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी, और ये मेडिकल यूनिवर्सिटी भारत के किस शहर में मौजूद है? तो करेक्ट आंसर इसका बनता है लखनऊ सिटी। लखनऊ सिटी के निकनेम की मैं बात करता हूं तो इसे नवाबों का शहर भी कहा जाता है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी बनती है, जबकि उत्तर प्रदेश की जो जुडिशियल कैपिटल बनती है वो इलाहाबाद सिटी बनती है। इलाहाबाद सिटी को प्राइम मिनिस्टर्स की सिटी या सिटी ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स भी कहा जाता है। इलाहाबाद का वर्तमान नाम बनता है प्रयागराज, ये तो आप सभी को पता ही है। इलाहाबाद और उत्तर प्रदेश का जो राजधानी है लखनऊ, वो किस नदी के किनारे मौजूद है? तो ये गोमती रिवर के किनारे मौजूद है। चीफ मिनिस्टर बनते हैं उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ जी। गवर्नर आप लोग जल्दी से मुझे टाइप करके बता दीजिएगा कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन बनते हैं, जल्दी से। King George medical university, Sandeep ji बिल्कुल सही बोला आपने, लखनऊ में ये मौजूद है और इसके द्वारा यहाँ पर प्लाज्मा थेरेपी का यहाँ पर जो स्टार्टिंग इस थेरेपी के माध्यम से कोरोना वायरस के जो मरीज हैं उनको ठीक करने का यहाँ पर जो सिस्टम है वो यहाँ पर शुरू हो चुका है। अगर हम बात करते हैं ब्लड की, यानी कि इंसानी खून की अगर हम बात करते हैं तो इंसानी खून में चार अलग-अलग तत्व अगर हम बात करते हैं या फैक्टर्स होते हैं। इसमें रेड ब्लड सेल पाई जाती हैं, व्हाइट ब्लड सेल पाई जाती हैं, प्लेटलेट्स होती हैं और प्लाज्मा भी होता है। तो ये चार, प्लाज्मा खून का वो हिस्सा होता है जो कि लाल रंग का होता है, ठीक है, तो याद रखना है। तो प्लाज्मा एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर से निकालकर एक बीमार व्यक्ति के खून में डाला जाता है ताकि वो बीमार व्यक्ति जल्द से जल्द ठीक हो सके। तो ये पॉइंट यहां पर याद रखिएगा। जितने भी लोगों ने यहां पर आनंदीबेन पटेल, पूनम ठाकुर ने आंसर किया है आनंदीबेन पटेल, बाकी सभी लोगों ने, बाकी बहुत सारे लोगों ने यहां पर आनंदीबेन पटेल आंसर किया है, तो बिल्कुल यहां पर करेक्ट आंसर बन जाता है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा, बताइए इसका करेक्ट आंसर यहां पर क्या बन सकता है। Which nation recently ended death penalty for crimes committed by minors? Minors मतलब कि जो नाबालिग होते हैं 18 साल से नीचे। तो किस राष्ट्र ने हाल ही में नाबालिगों के द्वारा किए गए अपराधों के लिए मृत्युदंड का जो सिस्टम था उसे यहां पर समाप्त कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। चार ऑप्शन आपके यहां पर बनते हैं, बताइएगा इसका करेक्ट आंसर यहां पर क्या बनेगा। यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात यहां पर करेक्ट आंसर आपका बनेगा, ईरान, ओमान या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए यहां पर करेक्ट आंसर आपका क्या बन सकता है। यूएई की बात करते हैं, यूनाइटेड अरब अमीरात, तो इसकी जो राजधानी बनती है वो अबू धाबी बनती है, ये आपको पता ही है। ईरान की तेहरान बनती है, ओमान की मस्कट बनती है। करेक्ट आंसर के यहाँ पर बात करें तो option number four here is the right answer, none of these. अब आपको उस कंट्री का नाम टाइप करके मुझे बताना है कि जहां पर डेथ पेनाल्टी को एंड कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है। यूएई, मैंने अभी अभी आपको इसकी कैपिटल बताई है, राजधानी बताई है अबू धाबी, और दिरहम यहाँ की करेंसी बनती है। ईरान की तेहरान और रियाल यहाँ की करेंसी बनती है, याद रखिएगा। हाल ही में ईरान आपका चर्चा में भी बना रहा क्योंकि ईरान ने एक डिफेंस सैटेलाइट आपका लॉन्च किया था जिसका नाम बनता है नूर सैटेलाइट। तो नूर सैटेलाइट पहला सैटेलाइट है, ईरान का पहला डिफेंस सैटेलाइट है जो कि रक्षा संबंधी कामों के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो हाल ही में नूर सैटेलाइट लॉन्च करने वाला देश, तो आंसर कीजिएगा ईरान। ओमान की राजधानी बनती है मस्कट, जबकि रियाल यहाँ की करेंसी बनती है। नन ऑफ these यहाँ पर आंसर बनेगा। तो जितने भी लोगों ने यहाँ पर Saudi Arabia, Pragya Tripathi Saudi Arabia very good, Arunima very good, तो जितने भी लोगों ने यहाँ पर सऊदी अरेबिया आंसर किया है वो बिल्कुल यहाँ पर सही है। वर्ल्ड मैप अगर हम लोग देखते हैं कि सऊदी अरेबिया की क्या लोकेशन बनती है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सऊदी अरेबिया कहाँ पर मौजूद है। सऊदी अरेबिया की राजधानी बनती है रियाद और यहाँ की करेंसी आपकी बनती है रियाल। जबकि अगर हम लोग नेबरिंग कंट्रीज की बात करते हैं, सात पड़ोसी सेवन फैक्ट्स में अगर हम लोग पड़ोसी कंट्रियों को देखते हैं तो यमन है, उसके अलावा ओमान है, यूएई है, कतर है, कुवैत है, इराक है, जॉर्डन है। ये सभी कंट्री सऊदी अरेबिया के साथ यहाँ पर सीमा टच करते हैं। सऊदी अरेबिया आपका लैंडलॉक कंट्री है क्या? तो आंसर होगा नहीं। सऊदी अरेबिया आपका लैंडलॉक कंट्री नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रेड सी है इस तरफ, इस तरफ, और आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, तो ये कंट्री आपका लैंडलॉक कंट्री नहीं बनता है।
जबकि कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यानी कि मकर रेखा की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनमें से क्या कोई भी इंपॉर्टेंट जो आपकी अक्षांश रेखा है वो सऊदी अरेबिया से गुजरती है? तो याद रखिएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपकी सऊदी अरेबिया से गुजरती है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा, कर्क रेखा यानी कि साढ़े तेईस डिग्री की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, twenty three right one upon two degree जो नॉर्थ में आपकी अक्षांश रेखा बनती है उसे हम लोग कर्क रेखा कहते हैं। और ये कर्क रेखा भारत के भी आठ राज्यों से आपकी गुजरती है, याद रखिएगा। तो ये भी सऊदी अरेबिया से आपकी गुजरती है, याद रखिएगा। यहाँ तक सारी बातें क्लियर होती चल रही हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिए कि यहाँ तक सर सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। यहाँ तक सारी बातें क्लियर होती चल रही हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, किस संस्थान ने, किस संस्थान से संबंधित छात्रों ने कम लागत वाले वेंटिलेटर रूहदार का विकास किया है? The students belonging to which institutes developed low cost ventilator Roohdar? IIT Delhi, IIT Madras, IIT Bombay, IIT Kanpur. Correct answer यहां पर क्या बन सकता है, जल्दी से मुझे बताइएगा कि सही जवाब यहां पर क्या बनेगा। Low cost ventilators, correct answer यहां पर बनेगा आईआईटी बॉम्बे। और आईआईटी बॉम्बे के अलावा कुछ और भी संस्थान हैं जिन्होंने मिलकर इस पर काम किया है। आईआईटी बॉम्बे के साथ साथ Islamic University of Science and Technology, इसके अलावा एनआईटी श्रीनगर ने मिलकर इस रूहदार वेंटिलेटर को यहाँ पर तैयार किया है, जो कि बहुत ही कम लागत पर काम करता है। इसका खर्च या यूं कहें कि इसकी जो कॉस्टिंग है वो मात्र दस हज़ार रुपये है। आईआईटी बॉम्बे करेक्ट आंसर यहाँ पर बनेगा। भारत की सबसे पहली आईआईटी कौन थी, जल्दी से उसका नाम मुझे टाइप करके कमेंट बॉक्स में बताएगा। First IIT of India type करके कमेंट बॉक्स में। IIT Bombay here is the right answer. हाँ हाँ, very good, very good Sandeep Mishra ji, very good. अगला प्रश्न, सिपरी के अनुमान के अनुसार 2019 में शीर्ष सैन्य खर्च वाला राष्ट्र या कंट्री कौन सा था? Which nation was the top military spender in 2019 according to SIPRI? क्या चीन ने 2019 में अपनी मिलिट्री पर, अपनी सेना पर सबसे ज्यादा खर्च किया, या भारत ने सबसे ज्यादा खर्च किया, या यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम ने सबसे ज्यादा खर्च किया, या इनमें से कोई नहीं? बताइए करेक्ट आंसर यहां पर क्या बन सकता है। Pragya Tripathi, very good. First IIT of India IIT Kharagpur बनती है। क्या मुझे कोई ईयर बता सकता है कि आईआईटी खड़गपुर कब स्थापित की गई थी? यहां पर जो करेक्ट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन नंबर फोर, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि सबसे टॉप स्पेंडर जो बनता है वो बनता है अमेरिका। अमेरिका ने 2019 पर अपनी सेना पर करीब करीब 732 बिलियन यूएस डॉलर खर्च किए हैं। सेकंड नंबर पर जो कंट्री आता है, सेकंड नंबर पर चाइना आता है। चाइना ने करीब करीब 261 बिलियन यूएस डॉलर खर्च किया है। और इंडिया यहां पर आता है थर्ड पोजीशन पर, यानी कि तीसरे स्थान पर। भारत ने 2019 में इकहत्तर दशमलव एक बिलियन यूएस डॉलर को यहां पर खर्च किया है। सिपरी के अनुमान के अनुसार ये रिपोर्ट जारी की गई है, तो सिपरी का फुल फॉर्म भी यहां पर इंपॉर्टेंट बनता है, तो याद रखिएगा Stockholm International Peace Research Institute, this is the complete full form of SIPRI organisation.
इसे नोट कर लीजिएगा, सिपरी का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जा सकता है। First country US, second country China, third country यहां पर इंडिया बनता है। Top military spender in 2019। Next question, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जगन्नाथ विद्या दीवेना योजना की शुरुआत की है? Which state chief minister has launch Jagannath Vidya Deevena Yojana? यह स्कीम उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। बताइए करेक्ट आंसर यहां पर क्या बनेगा? जगन्नाथ विद्या दीवेना योजना करेक्ट आंसर। हाँ, इंडिया थर्ड पोजीशन पर है, चाइना सेकंड पोजीशन पर है, फर्स्ट पोजीशन पर अमेरिका है एज यूजुअल। करेक्ट आंसर यहां पर बनेगा Andhra Pradesh state. Option number 3 here is the right answer. Andhra Pradesh के वर्तमान चीफ मिनिस्टर बनते हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, ये तो आप सभी जानते ही हैं। आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन बनते हैं, जरा मुझे जल्दी से टाइप करके बताइएगा। आंध्र प्रदेश भारत का ऐसा राज्य है जहां पर 3 राजधानियों वाला कॉन्सेप्ट भी आपका बनता है। यहां पर 3 राजधानियां हैं, कुरनूल, विशाखापत्तनम और अमरावती। यहाँ पर 3 राजधानियां हैं। जिस तरह से साउथ अफ्रीका में 3 राजधानियों वाला कॉन्सेप्ट है, एक जुडिशियल कैपिटल, एक आपकी एग्जीक्यूटिव कैपिटल, एक आपकी लेजिस्लेटिव कैपिटल यहाँ पर बनती है। तो यही कॉन्सेप्ट आंध्र प्रदेश में भी है, ठीक है। इन्होंने 28 अप्रैल 2020 को इस योजना की शुरुआत गुंटूर जिले से आपकी की थी। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, चीफ मिनिस्टर बनते हैं योगी आदित्यनाथ और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर बनती है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो चौथी बार चीफ मिनिस्टर पद की शपथ ली गई है शिवराज सिंह चौहान साहब के द्वारा और यहाँ पर गवर्नर बनते हैं लालजी टंडन साहब, याद रखिएगा। और आंध्र प्रदेश की बात कर लेते हैं तो वाई एस जगनमोहन रेड्डी यहाँ के क्या बनते हैं, चीफ मिनिस्टर बनते हैं, जबकि विश्वभूषण हरिचंदन जी यहाँ के चीफ मिनिस्टर आपके बनते हैं। उत्तर प्रदेश का और मध्य प्रदेश का जो स्टेट एनिमल बनता है वो एक ही बनता है, इसलिए मैं चाहूंगा कि जल्दी से इसका आंसर करके मुझे बता दीजिएगा कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का जो स्टेट एनिमल है वो एक ही बनता है। तो जल्दी से मुझे बताइए इसका आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, स्टेट एनिमल ऑफ मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, जल्दी से टाइप करके कमेंट बॉक्स में। ओके, तो यहां तक सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। अमरावती यहां की क्या बनती है, लेजिस्लेटिव कैपिटल बनती है। कुरनूल यहां की जुडिशियल कैपिटल बनती है, न्यायिक राजधानी जहां पर इस राज्य का उच्च न्यायालय मौजूद होगा। और विशाखापत्तनम आपकी एग्जीक्यूटिव कैपिटल बनेगी आंध्र प्रदेश की। इस पॉइंट को यहां पर याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं किसने आंसर यहां पर किया है। सीलम यादव जी ने आंसर किया है बारह सिंगा। बारह सिंगा उत्तर प्रदेश का भी स्टेट एनिमल बनता है और मध्य प्रदेश का भी स्टेट एनिमल आपका बनता है। जरा यह भी बताइएगा कि फिशिंग कैट, फिशिंग कैट किस राज्य का स्टेट एनिमल बनता है। काफी टफ क्वेश्चन है, मोस्टली लोगों को लगेगा कि उस राज्य का जो स्टेट एनिमल है वो बंगाल टाइगर है, लेकिन उस राज्य का स्टेट एनिमल फिशिंग कैट बनता है। उस राज्य का नाम जल्दी से टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगला प्रश्न बहुत ही सीधा है और सिंपल है। क्वेश्चन ये पूछता है कि अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव किस दिन आयोजित होने वाले हैं। देखिए, अमेरिका दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क माना जाता है और यहाँ के प्राइम प्रेसिडेंट को दुनिया के सबसे ताकतवर नेता के रूप में देखा जाता है। तो the US presidential election are scheduled to be held on which day? 3 नवंबर, 4 नवंबर, 11 नवंबर, 12 नवंबर। बताइए करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या बनेगा।
हाँ, यहाँ पर कुछ लोगों ने आंसर किया है। अभ्युत साके जी ने आंसर किया है कि CM Yogi Adityanath, Anandiben Patel, very good. और वेस्ट बंगाल काफी लोगों ने यहाँ पर आंसर किया है। तो जितने भी लोगों ने वेस्ट बंगाल आंसर किया है तो नोट कर लीजिएगा कि पश्चिम बंगाल का राजकीय पशु फिशिंग कैट बनता है। सुंदरवन नेशनल पार्क की वजह से अगर आपके दिमाग में आ रहा हो कि बंगाल टाइगर है तो आंसर आपका गलत हो जाएगा, बंगाल टाइगर आपका नहीं है। वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर बनती हैं ममता बनर्जी, ये आपको पता ही होगा। और जगदीप धनखड़ वहां के गवर्नर आपके बनते हैं। अगर हम लोग राष्ट्रपति पद की बात करते हैं, चुनाव की बात करते हैं, तो 3 नवंबर 2020 से राष्ट्रपति पद के लिए जो चुनाव है, इलेक्शन है, वो वहां पर शुरू हो जाएगा अमेरिका में। ये पॉइंट आपको याद रखना है। वर्तमान जो प्रेसिडेंट बनते हैं डोनाल्ड ट्रंप, ये कौन से नंबर के प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के, टाइप करके जल्दी से आप लोग बताइए। जबकि अमेरिका के पहले प्रेसिडेंट बनते थे जॉर्ज वॉशिंगटन, याद रखिएगा। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी बनती है और Washington DC city Potomac river के किनारे आपकी मौजूद है। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर बनता है वो वॉशिंगटन डीसी बनता है। इस पॉइंट को भी देखिए, चीजों को कोरिलेट करते हुए, याद करते हुए चलिएगा, चीजों को जोड़ते हुए। अमेरिका का राष्ट्रपति चुनाव कब होना है, वर्तमान प्रेसिडेंट कौन से नंबर के प्रेसिडेंट हैं और जो बनेंगे वो कौन से नंबर के होंगे, पहले प्रेसिडेंट कौन रहे, अमेरिका की राजधानी, क्योंकि जब भी कोई कंट्री हाईलाइट होता है तो उसके साथ साथ सारी चीजों को हम लोग यहां पर रिवाइज करते हुए चलेंगे। रसगुल्ला के लिए GI tag West Bengal, good, very good. और यहाँ पर मैंने कहा कि अमेरिका की जो सबसे बड़ी सिटी बनती है, लार्जेस्ट सिटी ऑफ अमेरिका, तो वो न्यूयॉर्क सिटी बनती है। इसे बिग एप्पल के नाम से भी जाना जाता है। अमेरिका में राज्यों की संख्या 50 बनती है। ये सारी चीजें एक बार रिवाइज करते हुए चलिएगा। जितने भी विद्यार्थी हैं जो लोग ये सब कुछ पहले पढ़ चुके हैं, तो चीजों को रिवाइज करते हुए आगे बढ़िएगा, आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। ऐसा माना जा रहा था कि कोरोना वायरस की वजह से हो सकता है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव यहाँ पर टाल दिए जाएं, लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ। वर्तमान में जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो अमेरिका के 45वें राष्ट्रपति बनते हैं, इसे नोट कर लीजिएगा। अमेरिका के झंडे में कितने सितारे होते हैं? तो 50 सितारे होते हैं, जो कि अमेरिका के 50 राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। और वॉशिंगटन डीसी में डीसी शब्द का फुल फॉर्म होता है डिस्ट्रिक्ट कोलंबिया, जो कि एक फेडरल डिस्ट्रिक्ट वहां पर बनता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता इरफान खान साहब का हाल ही में निधन हो गया था, वह किस लोकप्रिय हॉलीवुड फिल्म का हिस्सा थे? Renowned Bollywood actor Irfan Khan passed away recently. He was the part of which popular Hollywood film? Avengers, War of the Worlds, The Matrix या इनमें से कोई नहीं? बाल्ड ईगल, इसे भी नोट कर लीजिएगा। अमेरिका का जो नेशनल बर्ड बनती है वो बाल्ड ईगल बनती है, इसे भी नोट कीजिएगा। जिस तरह से हमारे देश का नेशनल, नेशनल बर्ड हमारे देश में बनती है पीकॉक मोर, उसी तरह से अमेरिका में बाल्ड ईगल बनता है। यहाँ तक सारी बातें समझ में आती चल रही हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा कि हाँ सर सारी बातें समझ में आती चल रही हैं। प्रियंका चोपड़ा जी की बात करें, इसके अलावा दीपिका पादुकोण की बात करें, और भी कई ऐसे एक्टर और एक्ट्रेसेस हैं अगर हम बात करें जिन्होंने हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में भी काम किया है। इरफान खान साहब उनमें से एक थे। तो इन इनमें से किस फिल्म में इन्होंने काम किया है, काफी इंपॉर्टेंट ये बनता है।
सारी बातें समझ में आती चल रही हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिए कि सर सारी चीज़ें क्लियर होती चल रही हैं। जितने भी लोग मुझे पहले से जानते हैं उनको तो क्लियर मुझे लगता है कि हो रहा होगा, जिन लोगों को समझ में आता चल रहा है एक बार यस लिखकर बता दीजिए। मैं मैक्सिमम लोगों ने यहाँ पर आंसर जो किया है वो दिया है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल यहाँ पर देख लेते हैं। इरफान खान साहब का आ, अभी 29 तारीख को ही आपका निधन हुआ। कोकिला बेन हॉस्पिटल में इनको भर्ती कराया गया था जो कि मुंबई में है, और वहाँ इनको इनका डेथ हो गई। ये एक आ, बहुत ही रेयर तरीके के कैंसर बीमारी से पीड़ित थे। और आ, अगर हम लोग पश्चिमी देशों में बात करें या पश्चिमी सिनेमा की बात करें, हॉलीवुड की बात करें, तो बहुत ही जाना माना ये फेस वहाँ पर हुए थे। अगर हम बात करते हैं इनकी कुछ हॉलीवुड फिल्म्स की तो अ माइटी हार्ट, इसके अलावा द अमेजिंग स्पाइडरमैन, इसके अलावा Jurassic World, Life of Pi और इन्फर्नो, ये कुछ मूवीज़ हैं जो कि उन्होंने हॉलीवुड में, जिसमें उन्होंने अभिनेता के तौर पर काम किया है, तो इसे नोट करते हुए चलिएगा। हिमांशु जी, ज्योग्राफी क्लास भी जल्द ही स्टार्ट होगी और धन्यवाद आपकी तारीफ के लिए, जल्द ही ज्योग्राफी क्लासेस भी लाई जाएंगी। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा कि संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त यहां पर किया गया? Who has been appointed as the India's permanent representative to the UN? Syed Akbaruddin, T S Tirumurti, Rajiv Kumar या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर यहां पर क्या बनेगा। निकिता जी, हम चेंज नहीं हुए हैं, प्लेटफॉर्म चेंज हुआ है, है ना। हाँ, अभी कुछ दिन कोशिश करेंगे कि इसी टाइमिंग पर क्लास लें, जल्द ही आपके सामने कंप्लीट शेड्यूल स्केड्यूल पूरा सामने हम लेके आएंगे, पूरा टाइम टेबल क्लासेस का स्केड्यूल पूरा आपके सामने लेकर आएंगे, तो आपको हर क्लासेस की जो टाइम है वो आपको क्लियर हो जाएगा। एक से दो दिन के अंदर आपके सामने पूरा क्लासेस का टाइम टेबल आ जाएगा। प्रशांत जी बहुत बहुत धन्यवाद। करेक्ट आंसर पर बनेगा T S Tirumurti, option number second here is the right answer. T S Tirumurti UN में यानी कि यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि होंगे, लेकिन ये किसका स्थान लेंगे? तो ये सैयद अकबरुद्दीन साहब का स्थान यहाँ पर लेंगे। जबकि राजीव कुमार साहब की बात करते हैं तो वर्तमान में नीति आयोग के वर्तमान में जो वाइस चेयरमैन बनते हैं वो राजीव कुमार जी बनते हैं, और ये एक जाने माने आपके इकोनॉमिस्ट भी हैं, यानी कि अर्थशास्त्री भी आपके यहाँ पर बनते हैं। इंपॉर्टेंट बनता है। नीति आयोग की बात करें, National Institution for Transforming India एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह में प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके नीति आयोग की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न, किस पाकिस्तानी क्रिकेटर पर तीन साल का प्रतिबंध हाल ही में लगाया गया है? Which Pakistani cricketer has been banned for three years? Shadab Khan, Kamran Akmal, Umar Akmal, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब क्या बनेगा? इस तरह क्वेश्चन भी देखने को आपके मिल ही जाते हैं। हाँ, टी एस त्रिमूर्ति जितने भी लोगों ने देखिए, अभी स्वाति उपाध्याय जी current affairs की क्लास भी होगी, डेली होगी, विद इन वन और टू डेज हम इस क्लास को यहाँ पर लाइव करना शुरू करेंगे। टाइम क्या होगा, टाइमिंग क्या होगी क्लास की, वो सब आपको बता दी जाएगी। यहाँ पर बताइए करेक्ट आंसर क्या बनेगा आप सभी का।
करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है option number three Umar Akmal. Kamran Akmal, Umar Akmal दोनों आपस में भाई भाई ही हैं, लेकिन हाल ही में कुछ करप्ट प्रैक्टिसेस को देखते हुए, कुछ भ्रष्टाचार को देखते हुए यहाँ पर पाकिस्तानी क्रिकेटर उमर अकमल पर बैन यहाँ पर लगा दिया गया है। तो बस इतना याद रखना है कि ये पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं और कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने डीजल और पेट्रोल पर कोविड नाइन्टीन उपकर लगाया है? Which state has imposed a COVID nineteen cess on diesel and petrol? Assam, Manipur, Nagaland या इनमें से कोई नहीं। बताइए करेक्ट आंसर यहां पर क्या बन सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। कोविड नाइनटीन सेस, जैसे आपने देखा था कि स्वच्छ भारत सेस लगाया गया था। सेस क्या होता है? उपकर। टैक्स के अलावा आपके ऊपर जो एक्स्ट्रा टैक्स लगाया जाता है या जो एडिशनल टैक्स लगाया जाता है उसे हम लोग सेस बोलते हैं, यानी कि उपकर बोलते हैं। हम सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से कई राज्य सरकारों के ऊपर काफ़ी बर्डन पड़ा है और रेवेन्यू काफ़ी कम हुआ है, जिसकी वजह से सेस लगाकर यहाँ पर टैक्स के तौर पर पैसा कलेक्ट करने की कोशिश की गई है। असम, मणिपुर, नागालैंड इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर यहाँ पर जो बनता है वो बनता है ऑप्शन नंबर थ्री नागालैंड। नागालैंड ने यहाँ पर ये टैक्स इंट्रोड्यूस किया है, ये सेस यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है और ये भारत का पहला राज्य है जिसने इस तरह के टैक्स को या सेस को यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है कोविड नाइन्टीन को लेकर। अगर आप यहाँ पर डीजल परचेज करते हैं तो पाँच रुपये प्रति डीजल, पाँच लीटर, पाँच रुपये प्रति लीटर डीजल के लिए और छः रुपये पर लीटर आपको पेट्रोल के लिए और दूसरे लिक्विड फ्यूल्स के लिए यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ेगा सेस के तौर पर, याद रखिएगा। अगर हम लोग नागालैंड की बात कर लेते हैं तो राजधानी नागालैंड की बनती है आपकी कोहिमा, याद रखिएगा। नेफ्यू रियो साहब यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनते हैं और आर एन रवि साहब नागालैंड के क्या बनते हैं, गवर्नर बनते हैं। मणिपुर की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो मणिपुर की राजधानी इम्फाल बनती है, जबकि मणिपुर के जो चीफ मिनिस्टर बनते हैं वो बनते हैं एन बीरेन सिंह और याद रखिएगा नजमा हेपतुल्ला मणिपुर की गवर्नर बनती हैं। मणिपुर का एक चावल है जिसे हम लोग कहते हैं चकहाव चावल, तो उसे हाल ही में जीआई टैग भी यहाँ पर दिया गया है। तो चकहाव चावल ये काला चावल होता है, इसका चावल का रंग काला होता है, इसे हाल ही में यहाँ पर जीआई टैग भी प्रोवाइड किया गया है। मैंने जीआई टैग को लेकर आपका बिल्कुल लेटेस्ट जीआई टैग को लेकर एक वीडियो wifistudy पर अपलोड किया है, आप उस वीडियो को भी वहां पर देख सकते हैं। असम स्टेट की अगर हम लोग बात करते हैं तो असम राज्य के जो चीफ मिनिस्टर बनते हैं सर्वानंद सोनोवाल बनते हैं और यहाँ के जो गवर्नर बनते हैं वो जगदीश मुखी साहब बनते हैं। भारत में ब्रह्मपुत्रा नदी सबसे पहले किस राज्य में एंटर करती है, तो आंसर लगाइएगा असम स्टेट। सिंधु नदी भारत में सबसे पहले किस यूनियन टेरिटरी या स्टेट में एंटर करती है, तो आंसर कीजिएगा लद्दाख। मणिपुर की बात कर लेते हैं तो दुनिया का इकलौता तैरता हुआ जो नेशनल पार्क है वो आपका मणिपुर में ही है, इसका नाम बनता है कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क। उस नेशनल पार्क में जो तैरता हुआ जो नेशनल पार्क है वो जिस घास, जो घास होती है उसे फुमदी घास बोलते हैं। यहाँ पर डांसिंग डियर भी आपका पाया जाता है जिसे हम लोग ने वहां पर देखा भी है और कई बार वो एक पर्टिकुलर घास से दूसरी घास में मूव भी करता है, जिसकी वजह से जो तैरती हुई जो घास होती है वो हिलने लगती है। लोकटक झील बनती है, लोकटक झील भी नोट कर लीजिएगा। लोकटक झील के ऊपर दुनिया का इकलौता तैरता हुआ national park Keibul Lamjao national park यहीं पर आपका मौजूद है। अगला प्रश्न, कौन सा ब्रांड जल्द ही सैनिटाइजर बनाना शुरू कर देगा या अपने ब्रांड नेम का इस्तेमाल करके वो सैनिटाइजर भी अब बनाएगा? Which brand will soon start making sanitizer? Samsung, Royal Stag, Indigo Paints या एशियन पेंट्स? इनमें से कौन सा जाना माना ब्रांड जल्द ही सैनिटाइजर का प्रोडक्शन शुरू कर देगा? ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, लोकटक झील, फुमदी घास का नाम, डांसिंग डियर यहीं पाया जाता है, लोकटक झील। बात खत्म, आगे बात करते हैं। प्रज्ञा त्रिपाठी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है एशियन पेंट्स। आपने सभी ने एशियन पेंट्स के एड्स देखे होंगे। एशियन पेंट्स की बात करते हैं तो इंडियाज लार्जेस्ट पेंट मेकर भी है एशियन पेंट्स, और इसने जो ब्रांड नेम रखा है सैनिटाइजर बनाने के लिए वो रखा है वीरो प्रो टेक, वीरो प्रो टेक ब्रांड। इस ब्रांड के नाम से ये सैनिटाइजर बनाना अब शुरू करेगा, तो इसे यहां पर नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, दिल्ली के सभी जिले निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पड़ेंगे या उनको किस पर्टिकुलर जोन्स में रखा गया है? All districts of Delhi will fall under which among the following zone? Red zone, orange zone, green zone, इनमें से कोई नहीं। आप लोग अच्छे से समझ चुके हैं कि red zone, orange zone, green zone आपका क्या होता है। तो अब मुझे बताइए कि दिल्ली जो कि हमारी राष्ट्रीय राजधानी बनती है, वहां पर सभी जिलों को किस जोन में रखा गया है? दिल्ली की बात करते हैं तो यहाँ पर अरविंद केजरीवाल आपके चीफ मिनिस्टर बनते हैं, जबकि अनिल बैजल जी यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर बनते हैं। दिल्ली की स्टेट बर्ड बनती है गौरैया, गौरैया याद रखिएगा, या होम स्पैरो भी इसको हम कहते हैं। तो विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है ये भी टाइप करके साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में बता देना। सही जवाब यहाँ पर जो बनता है वो बनता है रेड जोन। दिल्ली के सभी इलाकों को रेड जोन में रखा गया है, सभी जिलों को यहाँ पर रेड जोन में रखा गया है। विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है जो कि स्टेट बर्ड बनती है दिल्ली की, टाइप करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। हाँ भाई, कोशिश कीजिए कि लाइक एंड शेयर भी करते हुए चलिएगा सेशन को। अगर सेशन आपको पसंद आ रहा है, क्लास आपको पसंद आ रही है, तो एक बार इसे लाइक जरूर कीजिए। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा, 2020 न्यूजीलैंड क्रिकेट पुरस्कार की घोषणा के दौरान सर रिचर्ड हेडली पदक से किसे सम्मानित किया गया था? Who was awarded the Sir Richard Hadlee Medal during the 2020 New Zealand Cricket Awards announcement? Kane Williamson, जो कि वहां के कैप्टन बनते हैं, टिम साउदी, रॉस टेलर या मार्टिन गप्टिल। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? रिचर्ड हेडली मेडल से किसे यहां पर सम्मानित किया गया है? Very good Sheelam Yadav ji, Delhi and Lucknow दोनों आपके रेड जोन में हैं, करेक्ट। वैसे इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है कौन सा सिटी रेड जोन में है, कौन सी सिटी ग्रीन जोन में है, ये आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। लेकिन जो नेशनल कैपिटल है आपकी दिल्ली, इसके लिए बता दिया है। लेकिन जब आपका एग्जाम होगा 3 से 4 महीने के बाद, तो आपसे ये कतई नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि समय समय पर कई सिटीज़ को पहले रेड जोन में रखा गया था, फिर उन्हें ऑरेंज जोन में रखा गया है और फिर उन्हें ग्रीन जोन में। तो समय के साथ ये क्वेश्चन हट जाएगा, तो आने वाले समय के लिए इसको रटने की आवश्यकता आपको नहीं है। 20 मार्च, 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल करेक्ट यहां पर आंसर बनता है। रॉस टेलर की अगर हम लोग यहां पर बात करते हैं तो उन्हें यहां पर सर रिचर्ड हेडली नहीं नहीं नहीं, मुझे मालूम था कि आप लोगों में कंफ्यूजन यहाँ पर हो सकते हैं केन विलियमसन और रॉस टेलर में, तो याद रखिएगा सर रिचर्ड हेडली मेडल से रॉस टेलर को सम्मानित किया गया है, जबकि केन विलियमसन जो कि न्यूजीलैंड की टीम के यहाँ पर क्या बनते हैं, कैप्टन बनते हैं, उन्हें men's ODI player of the year वहां पर नॉमिनेट किया गया है, बनाया गया है या इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो दोनों के लिए जो सम्मान है वो अलग अलग है, आप इसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनेगा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, महिलाओं को घर आधारित रोजगार प्रदान करने में उनकी सहायता के लिए किस राज्य ने जीवन शक्ति योजना शुरू की है? Which state has launched the Jeevan Shakti Yojana for women to help them to providing home based employment? Corona virus की वजह से हम सभी लॉकडाउन हैं और ऐसे समय में महिलाओं को घर पर ही रोजगार देने के लिए होम बेस्ड एम्प्लॉयमेंट के लिए कौन सी योजना, जीवन शक्ति योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? उत्तराखंड, असम, हरियाणा, मध्य प्रदेश। सही जवाब क्या बनेगा जल्दी से टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। बिल्कुल शशि श्रीवास्तव जी करेक्ट आंसर यहाँ पर है आपका कि 20 मार्च को आपका विश्व गौरैया दिवस आपका मनाया जाता है। वेरी गुड। चलिए बताइए यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर 4 मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के वर्तमान चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान, लालजी टंडन गवर्नर बनेंगे। हरियाणा की बात करते हैं तो मनोहर लाल खट्टर यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनेंगे, जबकि डिप्टी चीफ मिनिस्टर यहाँ पर बनते हैं दुष्यंत चौटाला। हरियाणा के गवर्नर का नाम क्या बनता है टाइप करके कॉमेंट बॉक्स में। असम की बात करते हैं तो सर्वानंद सोनोवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनते हैं, जबकि जगदीश मुखी, जगदीश मुखी साहब यहाँ के क्या बनते हैं, गवर्नर बनते हैं। उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत यहाँ के क्या बनते हैं, गवर्नर बनते हैं, और बेबी रानी मौर्य यहाँ की क्या बनती हैं, आपकी गवर्नर बनती हैं, चीफ मिनिस्टर बनते हैं आपके त्रिवेंद्र सिंह रावत। इसे नोट कर लीजिएगा। हाल ही में उत्तराखंड की नई राजधानी की घोषणा की गई थी, तो उत्तराखंड की नई राजधानी का नाम क्या बनता है जरा टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में यहाँ पर अब बता दीजिएगा। मध्य प्रदेश बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है। अमृत योजना भी मध्य प्रदेश में, वेरी गुड शीलम यादव जी। मटकी उत्सव भी मध्य प्रदेश में ही मनाया जाता है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में कान्हा, पन्ना, सतपुड़ा, वन विहार, बांधवगढ़, ये सभी नेशनल पार्क आपके मध्य प्रदेश में मौजूद हैं, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। 2018 में टाइगर्स की लेटेस्ट अगर हम बात करते हैं बाघों की जो जनगणना हुई थी, तो बाघों की गणना में लेटेस्ट अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो बंगाल टाइगर्स या टाइगर्स की संख्या है वो मध्य प्रदेश राज्य में है, 526 बनती है, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, किस राज्य ने घर पर रोगियों को स्थानीय रूप से अनुपलब्ध दवाओं को वितरित करने के लिए धन्वंतरी योजना की शुरुआत की है? Which state has launched the Dhanvantari scheme to deliver the locally unavailable medicine to patient at home? ऐसी दवाइयां जो लोकली उपलब्ध नहीं है, स्थानीय स्तर पर उपलब्ध नहीं है, ऐसी दवाइयों को पेशेंट तक यानी कि रोगियों तक पहुंचाने के लिए धन्वंतरी योजना की शुरुआत की गई है।
किस राज्य सरकार के द्वारा? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है असम स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। जितने भी लोगों ने यहाँ पर गैरसैंण आंसर किया है, ये न्यू कैपिटल बनती है, नई राजधानी बनती है उत्तराखंड की। वेरी गुड, वेरी नाइस। चलिए बताइए, करेक्ट आंसर यहाँ पर असम बनता है। असम राज्य के बारे में मैंने आपको अभी अभी सारी जानकारी यहाँ पर बता दी है, सारी जानकारी से आपको यहाँ पर रूबरू करा दिया है। असम राज्य की राजधानी बनती है दिसपुर। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के क्या बनते हैं? चीफ मिनिस्टर आपके बनते हैं। अगला प्रश्न, Vital is a high pressure ventilator launched by which organization for the treatment of COVID-19 patients? COVID nineteen के मरीजों के इलाज के लिए विटल नामक एक उच्च दबाव वेंटिलेटर किस संगठन के द्वारा शुरू किया गया है या बनाया गया है? रॉसकॉस्मोस, इसरो, नासा या फिर DRDO. Vital a high pressure ventilator launch किया गया है किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा? तो करेक्ट आंसर जो यहां पर बनता है वो बनता है आपका अमेरिकन स्पेस एजेंसी नासा। याद रखिएगा। रॉसकॉस्मोस की बात करते हैं तो ये रशियन स्पेस एजेंसी बनती है। इंडिया की स्पेस एजेंसी का नाम है इसरो और डीआरडीओ भारत में रक्षा और आयुध और मिसाइल बनाने वाली संस्था है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म बनता है defence research and development organisation. इसके वर्तमान जो हेड बनते हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी बनते हैं। इसरो की स्थापना कब हुई थी? 1969 में हुई थी। के सिवान साहब इसके वर्तमान चीफ बनते हैं। इसरो का full form Indian Space Research Organisation बनता है। इसरो का हेडक्वार्टर कहां पर मौजूद है, जरा जल्दी से टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि इसरो का हेडक्वार्टर आपका कहां पर मौजूद है। भारत में किस महान व्यक्तित्व को भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक के नाम से जाना जाता है? तो नाम याद रखिएगा विक्रम साराभाई, जिन्होंने इसरो की स्थापना की थी 15 अगस्त 1969। ऑफिशियली इसरो ने यहाँ पर काम करना शुरू किया था। एक और प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किस ऑर्गेनाइजेशन ने बताया है कि भारत में जो वायु प्रदूषण है यानी कि जो एयर पोल्यूशन है वो 20 साल के सबसे निचले स्तर पर यहाँ पर पहुंच गया है। Who among the following reported that the air pollution in India has reached 20 year low? ISRO, DRDO, JAXA या NASA? ISRO Indian Space Research Organisation, headquarter इसका बनता है बेंगलुरु। बेंगलुरु के चार निकनेम बनते हैं, garden city of India, space city of India, IT city of India या आईटी कैपिटल ऑफ इंडिया या सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया। ये चार निकनेम आपके बनते हैं बेंगलुरु के। करेक्ट आंसर यहां पर भी आपका बनता है नासा। जाक्सा की बात करते हैं तो ये जापान की स्पेस एजेंसी बनती है। जापान की राजधानी टोक्यो और जापान की करेंसी येन बनती है। जापान के टोक्यो शहर में 2020 में होने वाले ओलंपिक गेम्स कोरोना वायरस की वजह से अब 2021 के लिए पोस्टपोन कर दिए गए हैं। नासा के बारे में यहाँ पर डिटेल में यहाँ पर बात करेंगे। आपसे नासा का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। तो नासा का फुल फॉर्म बनता है National Aeronautics and Space Administration. Note कीजिएगा। इसका मोटो बनता है for the benefit of all. इसकी स्थापना हुई थी 1958 में और डीआरडीओ की स्थापना भी हुई थी 1958 में। तारीख बनती है 1 जनवरी डीआरडीओ की।
इसलिए 1 जनवरी को डीआरडीओ डे भी मनाया जाता है, ये भी आप जान लीजिएगा। नासा का हेडक्वार्टर बनता है Washington DC, the capital of America, note कीजिएगा। वॉशिंगटन डीसी राजधानी अमेरिका की है। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर भी आपका वॉशिंगटन डीसी में आपका मौजूद है। यहाँ तक सारी बातें समझ में आती चल रही हों तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, थम्स अप कर दीजिएगा इस सेशन को कि यस सर, सेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी अच्छा हमें यहाँ पर लग रहा है। अगला प्रश्न, Messenger Room is a group video chat service launch by which company? Messenger Room किस कंपनी के द्वारा शुरू किया गया एक समूह वीडियो चैट सेवा है? फेसबुक, स्काइप, जूम या फिर गूगल डियो। यहाँ पर अगर हम लोग जूम की बात करते हैं तो इसको लेकर अभी हाल ही में भारत सरकार की मिनिस्ट्री के द्वारा जो हमारी इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री है और भी दूसरी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उन्होंने भी यहाँ पर इत्तला किया है, बताया है कि डार्क वेब पर इंटरनेट का एक दूसरा ही रूप होता है डार्क वेब, वहाँ पर भारतीय यूज़र्स का जो डेटा है वो वहाँ पर काफ़ी कम कीमत पर बिक रहा है। तो जूम ऐप आपकी प्राइवेसी के लिए सेफ नहीं है। मैसेंजर रूम की बात करते हैं तो मैसेंजर सर्विस किसके द्वारा शुरू की गई है या फेसबुक के द्वारा जो मैसेंजर ऐप है उसी से आप याद रखने का प्रयास कीजिएगा। फेसबुक, फेसबुक की स्थापना सन 2004 में मार्क जुकरबर्ग और उनके कुछ साथियों के द्वारा यहाँ पर की गई थी। ये एक अमेरिकन कंपनी यहाँ पर बनती है। अगला प्रश्न, what is the name of the world's largest living sea turtle? नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है और ये काफ़ी अच्छा स्टैटिक जीके का क्वेश्चन आपके लिए बनता है कि दुनिया के सबसे बड़े जीवित समुद्री कछुए का नाम क्या है। हम सभी जानते हैं कि जो कछुए होते हैं वो काफ़ी लंबे समय तक जीते हैं, 400-500 सालों तक भी एक कछुआ आपका जी सकता है, उसका जीवन रहता है, उसकी आयु रहती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, ग्रीन सी टर्टल या olive ridley sea turtle, leather black sea turtle या लॉन्गर हेड सी टर्टल। इनमें से कौन सा कछुआ वर्तमान में दुनिया का सबसे लंबे समय तक जीने वाला यहाँ पर टर्टल बन गया है? करेक्ट आंसर यहाँ पर जो बनता है वो बनता है ऑप्शन नंबर 3। यहाँ पर मैंने एक इमेज भी लगा दी है जिससे आप आसानी से लेदर ब्लैक सी टर्टल को देख सकें। इनकी पीठ पर जो कवच होता है वो आप लेदर कलर में आप देख सकते हैं, एक लेदर की भांति नजर आता है, इसलिए इसको ये नाम यहाँ पर दी गया है। ऑलिव रेडली टर्टल्स की बात करते हैं तो इनकी जो नेस्टिंग होती है वो भारत के किस राज्य में ये काफ़ी प्रसिद्ध है। ऑलिव रेडली टर्टल्स को अगर आपको देखना है तो आपको भारत के किस राज्य में जाना होगा, उस स्टेट का नाम मुझे टाइप करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। मैंने क्वेश्चन पूछा उससे पहले ही प्रशांत जी ने यहाँ पर आंसर बता दिया है। उड़ीसा स्टेट में olive red, olive ridley turtles को आप वहाँ पर देख सकते हैं, उनकी नेस्टिंग आप वहां पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट यहां पर बनता है, औषधि उपयोग के लिए, औषधि उपयोग के लिए भांग की खेती को वैध बनाने वाला, लीगलाइज करने वाला पहला कंट्री यहां पर कौन बनता है? Which is the first country to legalise cannabis cultivation for मेडिसिन यूज, मतलब दवाइयों को बनाने में भी भांग का इस्तेमाल होता है। जैसे जैसे होली आती है आप सभी समझ जाते हैं कि भाई भांग की लस्सी, इस तरह से आप लोगों को पता होगा। भांग एक औषधि के तौर पर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और वर्तमान में कोरोना वायरस की वजह से इस कंट्री की जो इकोनॉमी है बिल्कुल पूरी डाउन हो चुकी है, जिसकी वजह से इस कंट्री ने ये डिसाइड किया है कि भांग की खेती की ये भांग की खेती को ये लीगलाइज करेगा और फिर भांग को उगाकर उसको एक्सपोर्ट किया जाएगा दुनिया के दूसरे हिस्सों में, और इससे मेडिसिन भी बनाई जाएंगी जिनका एक्सपोर्ट किया जाएगा, जिनका निर्यात किया जाएगा, ताकि इकोनॉमी को यहाँ पर सुधारा जा सके। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है लेबनान। लेबनान की जो राजधानी बनती है वो बेरूत बनती है, जबकि पाउंड यहाँ की करेंसी बनती है। अफगानिस्तान की बात करते हैं तो भारत से सबसे छोटी सीमा अफगानिस्तान के साथ ही टच होती है, और अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो इंटरनेशनल बॉर्डर बनती है, थोड़ी सी इंटरनेशनल बॉर्डर इंडिया के साथ भी टच होगी, वो बनती है आपकी डूरंड लाइन। अफगानिस्तान की बात करते हैं तो काबुल यहाँ की करेंसी और अफगानी, काबुल यहाँ की राजधानी और अफगानी यहाँ की करेंसी बनती है। अमेरिका के बारे में कंप्लीट नॉलेज मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which state government has launched Sampark Didi app? Sampark Didi app किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? ऑप्शन आप सभी के सामने है, Assam, Gujarat, Manipur, Uttarakhand. Assam Sarbananda Sonowal chief minister, Jagdish Mukhi governor. Gujarat की बात करें तो विजय रूपाणी चीफ मिनिस्टर बनते हैं। मणिपुर की बात करें तो यहाँ पर मैंने मणिपुर के बारे में अभी आपको बताया था कि मणिपुर में जो आपके एन बीरेन सिंह साहब हैं वो आपके क्या बनते हैं, चीफ मिनिस्टर बनते हैं, जबकि नजमा हेपतुल्ला यहाँ की गवर्नर बनती हैं। उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। गैरसैंण यहाँ की अभी हाल ही में राजधानी अनाउंस हुई है। करेक्ट आंसर यहाँ पर जो बनता है वो बनता है उत्तराखंड स्टेट, यानी कि option number four here is the right answer. Sandeep Mishra ji काफी खुश हो रहे हैं, भोले बाबा को याद कर रहे हैं, भांग का नाम आते ही, अच्छी बात है। अगला प्रश्न, यूनेस्को ने किस स्थान को विश्व पुस्तक राजधानी 2020 के रूप में नामित किया है, नॉमिनेट किया है? Which place has been named by UNESCO as world book capital for 2020? Mumbai, Kolkata, Singapore या कुआलालंपुर? यूनेस्को की बात करते हैं तो फुल फॉर्म बनता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसका हेडक्वार्टर कहां पर मौजूद है ये आप लोग ही मुझे टाइप करके कमेंट बॉक्स में यहां पर बताएंगे। फुल फॉर्म मैंने आपको यहां पर बता दिया है। यूनेस्को की जो विश्व विरासत सूची है उसमें भारत के अड़तीस शहर, अड़तीस शहर नहीं कहेंगे, अड़तीस साइट्स हम लोग कहेंगे कि विश्व विरासत सूची में भारत के 38 लोकेशन आपकी शामिल हैं, जिनमें से 30 लोकेशन आपकी जो हैं वो आपकी नेचुरल हैं। इसके अलावा 7 जो आपकी लोकेशन वो बनती हैं वो आपकी क्या है, कल्चरल साइट्स बनती हैं। नेचुरल हैं 30, 7 हैं कल्चरल और एक आपकी मिक्स्ड साइट बनती है कंचनजंगा वाली जो आपकी बनती है कंचनजंगा नेशनल पार्क, वो आपकी मिक्स साइट यहाँ पर बनती है। तो टोटल यहाँ पर 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भारत में मौजूद हैं, ये पॉइंट याद रखिएगा। यहाँ पर जो राजधानी, यहाँ पर जो आंसर बनता है बनता है कुआलालंपुर। कुआलालंपुर कहाँ की राजधानी बनती है ये भी टाइप करके बता दीजिएगा। भाई बहुत ही आसान सा आंसर क्वेश्चन है जो मैंने यहाँ पर पूछ लिया है। तो कुआलालंपुर कहाँ की राजधानी बनती है जरा बताइएगा, उस कंट्री का नाम मुझे बताइएगा टाइप करके।
मलेशिया की राजधानी। और मलेशिया की करेंसी क्या बनती है? टाइप करके कमेंट बॉक्स में जल्द से जल्द। मुंबई शहर की बात करते हैं तो मुंबई शहर को सात टापुओं का शहर भी कहते हैं, ये इसका निकनेम बनता है। कोलकाता शहर की बात करते हैं तो कोलकाता शहर को सिटी ऑफ जॉय के नाम से भी जाना जाता है, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बनता है कोलकाता सिटी। और चलिए इतना काफ़ी है, आगे बात करते हैं। कुछ स्टैटिक जीके के क्वेश्चन भी यहाँ पर हम लोग देखेंगे, उम्मीद है इनका आंसर भी आप लोग यहाँ पर करेंगे। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? Where are the caves of the Bhimbetka located? Bhimbetka की गुफाएं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की लिस्ट में शामिल हैं। इनकी लोकेशन दिल्ली बनती है, तमिलनाडु बनती है, उत्तर प्रदेश बनती है, या इनमें से कोई नहीं? करेक्ट आंसर हाँ, मलेशिया की रेन मिम्बी, रेन मिम्बी आपकी जो बनेगी वो आपकी बनेगी कहाँ की? चाइना की। रिंगिट यहाँ की बनती है, रिंगिट बनती है मलेशिया की, जबकि रेन मिम्बी बनती है चाइना की। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर मौजूद है? इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर आपको मुझे टाइप करके बताना होगा कि भीमबेटका की गुफाएं जो कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल हैं भारत में, वो भारत के किस राज्य में है? वो भारत के मध्य प्रदेश राज्य में आपकी मौजूद है। 2003 में भीमबेटका की गुफाओं को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल किया गया था। मैप में भी आप देख सकते हैं कि भीमबेटका की गुफाओं की लोकेशन क्या बनती है, याद रखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा कुरनूल की गुफाएं भी हैं, हुंसी की गुफाएं भी आपकी बनती हैं, अजंता एलोरा की भी गुफाएं आपकी बनती हैं। तो ये भी साथ ही साथ इन चीज़ों को याद करते हुए यहाँ पर चलिएगा। अगला प्रश्न, where is the Kamakhya temple situated? Kamakhya मंदिर कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा, उत्तराखंड, राजस्थान या असम? साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि कामाख्या मंदिर जिस राज्य में स्थित है वो एक पहाड़ी के ऊपर स्थित है, तो उस पहाड़ी का नाम क्या है, उस हिल का नाम क्या है जहां पर कामाख्या मंदिर आपका मौजूद है, उस हिल का नाम भी बताइएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर असम बनता है, याद रखिएगा। असम राज्य के बारे में डिटेल में आपको बता चुका हूं। दिसपुर यहाँ की राजधानी बनती है, जबकि सर्वानंद सोनोवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनते हैं, जगदीश मुखी गवर्नर आपके बनते हैं। राजस्थान की अगर हम लोग बात करते हैं तो अशोक गहलोत यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनते हैं, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर बनते हैं वो नवीन पटनायक जी बनते हैं, और नवीन पटनायक जी को कुछ समय पहले पेटा इंडिया अवार्ड के लिए भी चुना गया था। उड़ीसा राज्य भारत का पहला राज्य है जिसने कोरोना वायरस को देखते हुए सबसे बड़ा अस्पताल स्थापित करने की घोषणा की थी। मो प्रतिभा और मो जीवन कार्यक्रम हाल ही में उड़ीसा स्टेट में ही शुरू किए गए हैं। कामाख्या मंदिर किस पहाड़ी के ऊपर मौजूद है, उस पहाड़ी का नाम मुझे टाइप करके कमेंट बॉक्स में देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन करके यहाँ पर बताता है। नीलांचल पहाड़ी सबसे पहले निवेदिता जी ने आंसर किया है, निवेदिता पांडे जी ने सबसे पहले आंसर किया है। बहुत बहुत बधाई निवेदिता जी। अगला प्रश्न, मैं हिंदू क्यों हूं, इस पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book why am why I am Hindu? Shashi Tharoor ji, Barack Obama, Shane Warne या ट्विंकल खन्ना। अब यहां पर जो मैंने ऑप्शन रखे हैं हाँ, खेलो इंडिया गेम्स भी गुवाहाटी में हुए थे, वेरी गुड। यहाँ पर जो मैंने ऑप्शन रखे हैं सभी के सभी ऑप्शंस में या सभी के सभी लोगों ने यहाँ पर कुछ ना कुछ बुक्स जरूर लिखी हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है शशि थरूर। अगर आप शशि थरूर साहब की कुछ और किताबें भी मुझे बताना चाहें तो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। एक किताब इनकी और फेमस है, इसका नाम है the paradoxical prime minister. The paradoxical prime minister ये एक इनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक यहाँ पर बनती है। बराक ओबामा जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं अमेरिका के, उनकी जो वाइफ बनती है मिशेल ओबामा, उनके द्वारा एक किताब रिलीज की गई थी, नाम बनता है बिकमिंग। और ये किताब सीजीएल के एग्जाम में आपकी पूछी गई थी कि बिकमिंग बुक राइटर का नाम क्या बनता है। सेन वॉर्न की ऑटोबायोग्राफी की बात करते हैं, ये एक ऑस्ट्रेलियन स्पिनर है, क्रिकेटर रहे हैं, गेंदबाज रहे हैं, स्पिनर रहे हैं। इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम बनता है नो स्पिन। ट्विंकल खन्ना की बात करते हैं, फेमस एक्ट्रेस रही हैं। पैजामाज आर फॉर गिविंग ये इनकी किताब है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, गोरखपुर सिटी की बात कर लेते हैं। हाल ही में एक जीआई टैग दिया गया है गोरखपुर टेराकोटा को। गोरखपुर टेराकोटा की बात करते हैं तो यह आपके मिट्टी से बनाए जाने वाले सजावटी सामान होते हैं और लाल रंग के होते हैं। तो गोरखपुर टेराकोटा जो कि हाथों से बनाए जाने वाले सजावटी सामान होते हैं, जो कि मैंने कल एक जीआई टैग वाला सेशन लिया था wifistudy के चैनल पर, वो वीडियो आपका पड़ा हुआ है, आप वहां पर देख सकते हैं। तो जीआई टैग हाल ही में किन को प्रोवाइड किया गया है? चकहाव चावल। चकहाव चावल कहाँ से हैं? मणिपुर से हैं, जो काले रंग के चावल होते हैं। और गोरखपुर टेराकोटा को GI tag, geographical indication tag यहाँ पर दिया गया है। इसके साथ ही साथ भारत में जीआई टैग्स की संख्या लगभग लगभग 363 के आसपास पहुंच चुकी है। इसकी कंप्लीट लिस्ट, जीआई टैग की कंप्लीट लिस्ट मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर की है, आप लोग वहां पर जाकर देख लीजिएगा। गोरखपुर सिटी की बात करते हैं, ये शहर किस नदी के किनारे स्थित है? क्योंकि ये शहर उत्तर प्रदेश में आपका मौजूद है। गंगा, गोमती, राप्ती, यमुना। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है राप्ती रिवर। यहाँ पर आप उत्तर प्रदेश का मैप देख रहे हैं और जो रेड कलर का स्पॉट आप देख रहे हैं ये आपका गोरखपुर सिटी का या गोरखपुर सिटी और जिला ये आपका बनता है। गंगा के किनारे कौन सा प्रमुख शहर है? तो बहुत सारे हैं, हरिद्वार है, वाराणसी है, इलाहाबाद है, कानपुर है। गोमती की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश की राजधानी गोमती नदी के किनारे मौजूद है, राप्ती नदी के किनारे गोरखपुर और यमुना के किनारे किनारे आपका आगरा है, दिल्ली है। याद रखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। पंथी भारत के किस राज्य का एक लोक नृत्य बनता है? जरा मुझे टाइप करके कमेंट बॉक्स में बताइए। Panthi is a dance from dance form of which of these states of India? Gujarat, Goa, Chhattisgarh, Telangana. मैंने आपको कुछ ट्रिक्स भी बताई हुई हैं, जैसे कि अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई, अंधेरे में कच्ची पूड़ी तो आंध्र प्रदेश कुचिपुड़ी, अंधेरे में कच्ची पूड़ी तो अंधेरे में आंध्र प्रदेश कच्ची पूड़ी कुचिपुड़ी, तो अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई तो आंध्र प्रदेश कुचिपुड़ी, तो कुचिपुड़ी लोक नृत्य आंध्र प्रदेश। तुम मिले भरत तो तुमसे तमिलनाडु, भरत से भरतनाट्यम। असम की बहू तो असम में बिहू काफी महत्वपूर्ण बन जाता है, बिहू स्टेट डांस वहां पर काफी इंपॉर्टेंट बनता है। गुजर गई गरीबी तो गुजरात में गरबा। इस तरह से आप चीजों को याद रख सकते हैं। लेकिन पंथी नामक जो लोक नृत्य है वो आपका छत्तीसगढ़ में बनता है, याद रखिएगा। ओके, बुक एंड ऑथर्स का एक सेशन अलग से कोशिश करेंगे, उस सेशन को अलग से हम लोग यहाँ पर ले आए। पलानी हिल्स नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं। Which state is the Palani Hills National Park situated? Options आप सभी के सामने हैं, सिक्किम, गोवा, तमिलनाडु, त्रिपुरा। करेक्ट आंसर बनता है option number C, Tamil Nadu. Tamil Nadu यहां पर करेक्ट आंसर बनेगा पलानी हिल्स के लिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा देश हजार झीलों की भूमि के नाम से जाना जाता है? Which of these country is known as the land of thousand lakes? Brazil, Finland, Belgium, Angola. हजार झीलों की भूमि। भारत में बात करता हूं तो द सिटी ऑफ लेक्स की बात अगर हम लोग करते हैं, सिटी ऑफ लेक्स, झीलों का शहर, तो भारत में दो शहरों को झीलों का शहर कहा जाता है, भोपाल और उदयपुर। लेकिन हजार झीलों की भूमि की बात कर लेते हैं तो फिनलैंड। और सफेद हाथियों की भूमि के नाम से किस कंट्री को जाना जाता है? टाइप करके the land of white elephants, सफेद हाथियों की भूमि किस कंट्री को कहा जाता है? टाइप करके जल्दी से मुझे बताइएगा। तमिलनाडु वहां पर करेक्ट है, फिनलैंड यहां पर करेक्ट है। झीलों का शहर भारत में उदयपुर और भोपाल बनेगा। अब मैंने आपसे पूछा है सफेद हाथियों की भूमि, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, आप सभी आंसर यहां पर कर रहे हैं। सफेद हाथियों की भूमि, जल्दी देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन करता है। सफेद हाथियों की भूमि, सफेद हाथियों की भूमि, और आंसर आया आया आया, अभी तक नहीं आया। सफेद हाथियों की भूमि अभी तक नहीं आया है। और सबसे पहले चलो भैया, मुझे लगता है थाईलैंड सबसे पहले आंसर यहां पर किया है। शिवांशु जी ने सबसे पहले आंसर किया है। अगर हम लोग कमेंट बॉक्स की बात करेंगे, पीडीएफ आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर, जो कि मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि टेलीग्राम चैनल से कैसे कनेक्ट होना है। तो जितने भी लोगों ने थाईलैंड यहां पर आंसर किया है, सबसे पहले शिवांशु ने आंसर किया था, करेक्ट है। In which country the Great Victoria Desert is located? The Great Victoria Desert किस कंट्री में स्थित है? नाइजर, इजिप्ट, ऑस्ट्रेलिया और अल्जीरिया। बताइए। थाईलैंड की जो राजधानी बनती है बैंकॉक और बहुत यहाँ की करेंसी बनती है, इसे भी याद रख लीजिएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की आप यहाँ पर मैप देख रहे हैं और मैप में आप देख रहे हैं कि ये छोटा सा हिस्सा साउथ में आपको यहाँ पर नजर आएगा, वो ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट है। जबकि ऑस्ट्रेलिया के अगर हम लोग बात करते हैं ईस्ट में, तो यहाँ पर आपकी एक कोरल रीफ मौजूद है जिसे हम लोग द ग्रेट बैरियर रीफ कहते हैं। ये आपकी पैसिफिक ओशन में यहाँ पर मौजूद है, इसे भी याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया में राज्यों की कुल संख्या छह बनती है, जबकि तस्मानिया इकलौता इनका आइलैंड बनता है। ऑस्ट्रेलिया का इकलौता आइलैंड बनता है तस्मानिया आइलैंड, इसे भी यहाँ पर याद करते हुए चलिएगा, इंपॉर्टेंट बनेगा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा और डॉलर यहाँ की करेंसी बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही धमाकेदार प्रश्न है। इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं सबसे पहले कौन करता है कि भारत का सबसे पुराना बांध कौन सा है। अब मैं कमेंट बॉक्स पर अपनी नजर गड़ाए हुए हूं और देखता हूं सबसे पहले आंसर कौन सा स्टूडेंट यहां पर करेगा। The oldest dam in India, देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आता है, देखते हैं यहां पर। Okay okay, Thailand Thailand Thailand, Murray Darling river, हाँ ऑस्ट्रेलिया में ही मौजूद है।
Okay okay okay, Australia Australia, Thailand, ठीक है। सबसे पहले आंसर कौन करता है? मूंगा चट्टाने। हाँ, कोरल रीफ मूंगा चट्टाने हिंदी में बोलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अभी तक, हाँ, अरुणिमा साक्षी जी ने सबसे पहले आंसर किया है। Arunima Sakshi ji, very good. Correct answer यहाँ पर बनता है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कल नई बांध। कल नई बांध यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका बनता है। टेहरी डैम की अगर हम लोग बात करते हैं, टेहरी डैम भारत का सबसे ऊंचा बांध बनता है जो कि आपका भागीरथी रिवर के ऊपर मौजूद है, उत्तराखंड। हीराकुंड बांध की बात करते हैं, ये आपका बनता है महानदी रिवर उड़ीसा में। मुल्ला पेरियार बांध की बात करते हैं तो ये तमिलनाडु में आपका मौजूद है पेरियार रिवर पर। और कल नई बांध की बात करते हैं तो कल नई बांध आपका कावेरी नदी पर मौजूद है, तमिलनाडु राज्य में आपका मौजूद है और तंजावुर जो डिस्ट्रिक्ट बनता है वहां पर आपका ये मौजूद है। तो याद रखिएगा, भारत का सबसे पुराना बांध बनता है कल नई बांध। ये भारत का सबसे पुराना बांध है जो कि कावेरी नदी के ऊपर आपका मौजूद है। उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? Ujjain is situated on the banks of which river? Mahanadi, Kaveri, Shipra river और मूसी रिवर। उज्जैन शहर किस नदी के किनारे स्थित है? भारत में सफेद हाथी बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में पाए जाते हैं। बहुत बढ़िया संदीप मिश्रा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपकी इस जानकारी के लिए। बताइए करेक्ट आंसर यहां पर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर यहां पर जो बनेगा वो बनेगा शिप्रा रिवर। मूसी रिवर के किनारे जो शहर मौजूद है वो बनता है हैदराबाद। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट बनता है ये शहर भी। अब दोस्तों और मेरे साथियों, तीन एमसीक्यू मैं आपको चैलेंज के तौर पर देता हूं, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर कर पाते हैं। करतारपुर गुरुद्वारे की बात करें तो गुरु नानक देव जी ने अपने जीवन के कुल कितने वर्ष करतारपुर में गुजारे थे? भारत के वर्तमान अटॉर्नी जनरल कौन है और भारत के पहले अटॉर्नी जनरल कौन थे? ये तीन प्रश्न, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये आज के सेशन का यहाँ पर एमसीक्यू चैलेंज है। इन तीनों ही प्रश्नों का जो आंसर है वो आपको वीडियो कंप्लीट हो जाने के बाद कमेंट बॉक्स में करना है। जो भी व्यक्ति इसका सबसे पहले आंसर करेगा, सबसे जल्दी आंसर करेगा, शुरुआती पांच लोगों के मैं आंसर नेक्स्ट सेशन में दिखाऊंगा आपको। जो लोग इसका सही जवाब यहाँ पर देंगे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इन तीनों प्रश्नों के आंसर आपको करके बताने हैं कमेंट बॉक्स में वीडियो कंप्लीट हो जाने के बाद। अब आपको पीडीएफ कहां पर मिलेगी इस सेशन की, जो सेशन अभी कंडक्ट हुआ है, तो याद रखिएगा टेलीग्राम पर आपको जाना है, अंकित गुप्ता जी के, ये आपका टेलीग्राम चैनल का नाम है। यहां पर करीब करीब ग्यारह सौ से भी ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं। इसके अलावा किसी और चैनल पर मत जाइएगा। ओके, कल मैंने जीआई टैग्स की कंप्लीट लिस्ट आपको प्रोवाइड कर दी थी। जीआई टैग लिस्ट आप यहां पर देख सकते हैं, उसी का स्क्रीनशॉट है। और आज इस सेशन के कंप्लीट हो जाने के बाद इस सेशन की लिंक भी यहीं पर आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, तो आप लोग यहां से अपनी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद है आपको इस सेशन काफी पसंद आया होगा। जल्द ही पूरा टाइम टेबल की क्लासेस कब कब आपकी चलनी है, current affairs की क्लास कब होगी, ज्योग्राफी क्लास कब होगी, किस चैनल पर होगी, सब कुछ आपको जल्द ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बस मेरे साथ जुड़े रहिए और टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहिएगा अंकित गुप्ता जी के। आज के इस वीडियो में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली क्लास में एक और न्यू सेशन के साथ, एक और इंटरेस्टिंग सेशन के साथ। आज के लिए इतना ही। आप सभी का इस वीडियो पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।